करीना कपूर खान भी अपने बेटे तैमूर से बहुत प्यार करती है उन्हें तैमूर के साथ वक्त पिताना बहुत पसंद है कभी कभी तो वो तैमूर को अपने साथ सेट पर भी ले जाती है जब तैमूर करीना के आसपास नहीं होते है तो वो उन्हें बहुत मिस करती है वहीं तैमूर भी करीना को बहुत मिस करते है हाली में करीना ने बताया कि जब वो अपने काम पर जा रही होती है तो तैमूर उनसे ऐसी बात कह देते हैं जिससे उनका दिल तूट जाता है इसलिए कई बार वो उनसे बिना मिले ही चली जाती है बता दे करीना ने बताया कि जो वो काम के लिए घर से जाती है तो तैमूर उन्हें छोड़ते नहीं है और कहते हैं अम्मा मत जाओ करीना ने कहा कि वो सुनकर उनका दिल तूट जाता है इस वज़ा से वो कई बात तैमूर से मिले बगैर ही घर से निकल जाती है वहीं करीना ने ये भी बताया कि तैमूर उन्हें अम्मा और सै independent को अबब बुलाता है एक्ट्रेस ने कहा कि उनका बेटा उन्हें जैसे चाहे वैसे बुला सकता है लेकिन सै और उनकी बहने शरमिला टैगार को अम्मा बुलाते है और स्वर्गिये पटोधी को अबबा कहते ह इस वजह से तैमूर भी ये शब्द सीख गया है वहीं वर्क फ्रंट की बात करें तो करीना जुल्टिया आमीर के साथ फिल्म लाल सिंग चड़ा में नज़राएंगे वहीं अगर तैमूर और करीना का पूर के रिष्टे की बात करें तो तैमूर और करीना एक दूसरी से बहुत प्यार करते हैं और तैमूर वाख़ी अभी भी लाइम लाइट में बना हुआ है हर मीडिया हाउस हर मीडिया चैनल टैमूर के पिचर्श क्लिक करने से पीछे नहीं हटता वहीं करीना भी एक ऐसी मा है जो अपने बच्चो को छुपाके नहीं रखती वो भी मीडिया चैनल के सामने साफ साफ तैमूर को खड़ी करते थी हैं और बोलते हैं लोट जितने पिच्चर्स लेनी हैं ले लो क्योंकि आपको बता दें ऐसे ही बॉलिवू चुके कई हस्तिया है जो अपने बच्चों के पिच्चर्स क्लिक करने नहीं देती जैसे कि आश्वारय राय अपनी बेटी को लेके बहुत पोजेसिव है और वो अपनी बेटी को दुनिया के सामने नहीं लेकर आते और मीडिया चैनल को साफ बोल देती हैं कि मेरे पिच्चर्स ले लो लेकिन मेरी बेटी की मतलो वहीं बात करते हैं रानी मुखर जी की रानी मुखर जी ने भी अपनी बेटी को दुनिया के सामने चुपा के रखा हुआ है रानी मुखर जी अपनी बेटी को कहीं लेकर भी नहीं जाती ना ही उनकी बेटी को कभी उनके साथ देखा गया है करीना कपूर को घर पर चैन से बैठने नहीं देते हैं ऐसे ही खबरों से जुड़े रहने के लिए लेखते रहें नेक्स नाइनी उल्जर मैं हूँ आपके साथ साधिका को धन्यवाद